जय माता दी दोस्तों। दोस्तों, नवरात्र चल रहे हैं और 20 अप्रैल को अष्टमी तिथि मनाई जाएगी। अष्टमी का जो दिन होता है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। इस दिन कुछ अच्छे दुर्लभ योग बन रहे हैं, महासंयोग बन रहे हैं, उनका लाभ भी आपको इस दिन देखने को मिलेगा। और 12 में से छह ऐसी राशियाँ होंगी जिनके लिए ये अष्टमी का दिन एक यादगार समय होगा। छह राशियों को माँ का आशीर्वाद प्राप्त होगा, उनके जीवन में खुशियाँ आएँगी, बहुत कुछ खास उनके जीवन में होने वाला है। जिन छह राशियों की हम बात कर रहे हैं, उनमें जो सबसे पहली राशि है वो है मेष राशि। ग्रहों का ये जो संयोग है, ये आपके लिए धन और करियर के मामले में बड़े ही अच्छे रिजल्ट्स देने वाला साबित होगा। आपके कार्य क्षेत्र में उन्नति देखी जा सकती है और इस नवरात्रि के दिन कोई सुखद समाचार आपको प्राप्त होगा, जो कि आर्थिक रूप से आपको स्ट्रांग बनाएगा। लव लाइफ में भी ये जो समय होगा काफ़ी अनुकूल रहेगा। जीवन साथी के साथ एक अच्छा समय आप व्यतीत कर पाएँगे। लेकिन सेहत की तरफ़ ध्यान ज़रूर दें, सेहत संबंधी कुछ छोटी मोटी परेशानियाँ हो सकती हैं। व्यापारियों के लिए भी ये अष्टमी तिथि बहुत ही लाभदायक रहने वाला है। आपके लिए इस दिन अगर हम शुभ अंकों की बात करें तो वो आठ और नौ है। अब दूसरी राशि की बात करते हैं। तो दूसरी राशि है कर्क राशि। कर्क राशि चंद्रमा की राशि है और इस दिन चंद्रमा अपनी ही राशि में, यानी कि कर्क राशि में होंगे, बड़ी अच्छी स्थिति में। ये आपके जीवन में कार्यक्षेत्र में उन्नति लेकर आएगा। व्यापारियों को यात्रा करने का मौका मिलेगा और इस यात्रा से आपको सफलता भी प्राप्त होगी। आप अपनी यात्राओं के तरीकों में थोड़ा बदलाव ज़रूर लेकर आएँगे। परिवार में किसी महत्वपूर्ण निर्णय को लेकर इस समय अच्छी शुरुआत होने वाली है। मन में थोड़ी सी आशंका ज़रूर थी कामकाज को लेकर, लेकिन आप बेझिझक आगे बढ़ेंगे, निर्णय लेंगे और उनमें आपको सुकून और सफलता दोनों ही प्राप्त होंगे। आर्थिक स्थितियाँ मज़बूत होंगी। ये समय आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। मन थोड़ा सा भावुक रह सकता है, लेकिन बहुत ही अनुकूल ये समय आपके लिए रहने वाला है। अब तीसरी राशि की बात करते हैं। तीसरी राशि है कन्या राशि। कन्या राशि के लोगों के लिए ये समय सबसे अधिक आर्थिक उन्नति के शुभ संयोग बना रहा है। धन वृद्धि के योग बना रहा है। कार्य क्षेत्र में आप अगर आलसपन को छोड़ दें तो आपको बेहतर परिणाम देखने को मिलेंगे। इस दौरान अगर आप व्यापार के सिलसिले में यात्रा करते हैं तो वो बेहद सुखद रहेगी। किसी भी तरह की लापरवाही न बरतें। ये समय आपके लिए सुखद अनुभव लेकर आया है। आपके कार्यक्षेत्र में, आपके जीवन में, आपके पारिवारिक जीवन में सुखद अनुभव लेकर आया है। अपने प्रियजनों के सानिध्य में आप सुकून का अनुभव करेंगे। बहुत अच्छा ये समय रहने वाला है। अब चौथी राशि की बात करते हैं। तो चौथी राशि है मकर राशि। मकर राशि वाले लोगों के लिए आर्थिक धन वृद्धि के शुभ संयोग बन रहे हैं। रचनात्मक कार्यों द्वारा विशेष सफलता हासिल होगी, कार्यक्षेत्र में उन्नति होगी। आपको अपने साझेदारी के जो कार्य आप करते हैं, उनमें आपको सफलता मिलेगी। लव लाइफ अच्छी होगी। इस दौरान किस कोई महिला वर्ग आपका भरपूर सपोर्ट करेगी और उनसे आपको आगे बढ़ने के मौके भी मिलेंगे। परिवार में लोगों की राय आपके लिए बदलेगी, आपके जीवन में उससे काफ़ी शांति रहने वाली है, सुकून प्राप्त होगा। अगर कोई यात्रा आप करते हैं तो इस समय यात्रा को टाल देंगे तो अच्छा रहेगा। पांचवी राशि कुंभ राशि है। कुंभ राशि वाले लोगों के लिए ये समय प्रेम संबंध के मामले में बहुत अच्छा है। मन बड़ा प्रसन्न रहेगा। आपके जीवन साथी के साथ भी अच्छा समय आप व्यतीत कर पाएँगे। कार्यक्षेत्र में आपका प्रदर्शन काबिल तारीफ़ होगा। आपको अपने किए गए प्रयासों से सफलता मिलेगी। व्यापारिक यात्राओं का शुभ संयोग बन रहा है। को लाभ ही लाभ इस दौरान देखने को मिलेगा। छठी और अंतिम राशि मीन राशि। मीन राशि वाले लोगों के लिए धन वृद्धि के शुभ संयोग बने हैं। निवेश के द्वारा फ़ायदे का योग है। कार्यक्षेत्र में धीरे धीरे उन्नति भी होगी, प्रेम संबंध भी मज़बूत रहेंगे, मन प्रसन्न रहेगा, परिवार के साथ एक अच्छा समय आप व्यतीत कर पाएँगे। अचानक से आप देखेंगे कि कुछ रुके हुए कार्य आपके पूर्ण होते जा रहे हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।